सूर्य की कर्क संक्रांति, सूर्य के कर्क राशि में प्रवेश को संक्रांति कहते हैं और हिंदू कैलेंडर के अनुसार इसे छः महीने के उत्तरायण काल का भी अंत माना जाता है। साथ ही इस दिन दक्षिणायन की शुरुआत होती है, जो मकर संक्रांति पर समाप्त होती है। बात करेंगे संक्रांति की, इस बार 16 जुलाई 2024 मंगलवार को संक्रांति रहेगी और कर्क राशि में सूर्य के प्रवेश को आ, संक्रांति कहते हैं और इस बार कर्क राशि में प्रवेश कर रहे हैं तो इसे कर्क संक्रांति भी कहा जाता है। कर्क संक्रांति सुबह सुबह प्रातः पाँच बजकर चौंतीस से लेकर दोपहर के साढ़े ग्यारह तक इसका जो पुण्य काल है वो रहेगा संक्रांति का। कर्क संक्रांति महापुण्य काल सुबह लगभग सवा नौ से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक रहेगा। और बात करेंगे इसका महत्व की तो कर्क संक्रांति का फल के बारे में पशु पक्षियों के लिए ये संक्रांति बहुत अच्छी मानी जाती है। ये संक्रांति धन और समृद्धि लाती है। बारिश के अभाव में जो अकाल सूखे की संभावना बनी होती है वो इस कर्क संक्रांति यानी कि सावन के महीने से दूर हो जाती है। चीज़ों के दाम थोड़े से सामान्य रहेंगे और महंगाई भी थोड़ी सी काबू में रहेगी। हालांकि लोग खांसी और ठंड से पीड़ित हो सकते हैं। इस संक्रांति का महत्व होता है कि इस समय किए जाने वाले कार्य में देवों के अनुरूप उनसे आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन सूर्य देव को जल अर्पित करें। संक्रांति में की गई सूर्य उपासना से दोषों का भी शमन होता है। सूर्य देव से सदा स्वस्थ रहने की कामना करें। आदित्य हृदय स्तोत्र और सूर्य मंत्र का पाठ करें। इस समय में शहद का प्रयोग करना लाभकारी माना जाता है। अगर दान की बात करेंगे तो सूर्य संक्रांति के दिन वस्त्र एवं खाने की चीज़ों का, विशेषकर तेल के दान का महत्व होता है। सुहागन बुजुर्ग महिला को, किसी बुजुर्ग को पूजा में पहनने वाला धोती वस्त्र, किसी बालिका को नारंगी रंग का परिधान, किसी बालक को हरे फल और किसी नवविवाहित दंपति को भोजन करा सकते हैं। तो सूर्यदेव कर्क राशि में प्रवेश कर रहे हैं 16 जुलाई के दिन 2024 मंगलवार को। इस दिन सूर्य देव कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे, इसको के कर्क संक्रांति भी कहा जाता है।